हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे third form of Fourier integral, जिसको हम Sine form भी कहते हैं। हम इससे प्रीवियस वीडियोस में फर्स्ट फॉर्म को भी कर चुके हैं और सेकंड फॉर्म को भी कर चुके हैं Fourier Integral की, ठीक है। फर्स्ट फॉर्म को हम जनरल फॉर्म भी कहते हैं और सेकंड फॉर्म को हम कोसाइन फॉर्म भी कहते हैं, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे third form. Third form को हम Sine form कहते हैं। क्या कहते हैं? Sine form. तो जो third form है उसके लिए आपको फर्स्ट फॉर्म याद होनी चाहिए कि फर्स्ट फॉर्म आपकी क्या थी, ए ओमेगा और बी ओमेगा की टर्म्स में। तो आपकी फर्स्ट फॉर्म क्या थी? F of x zero to infinity A of omega cos omega x plus B of omega sine omega x, और बाहर क्या था साथ में, मतलब डी ओमेगा। ये आपकी फर्स्ट फॉर्म थी। यहाँ जो आपकी ए ओमेगा थी उसकी वैल्यू क्या थी? One by pi integration minus infinity to infinity f of v cos omega v d v, ठीक है। और बी ओमेगा की वैल्यू क्या थी? One by pi integration minus infinity to infinity f of v sine omega v into में डी वी। ये आपकी ए ओमेगा और बी ओमेगा की वैल्यू थी। इसी की हेल्प से, इसी फर्स्ट फॉर्म की हेल्प से हम third form को निकालेंगे। तो third form निकालने के लिए आपको क्या कंसीडर करना है कि जो आपका एफ ऑफ एक्स है, कंसीडर आपको क्या करना है कि आपका जो एफ ऑफ एक्स है वो आपका क्या है, ओड फंक्शन है। सेकंड फॉर्म निकालने के लिए हमने एफ ऑफ एक्स को इवन फंक्शन माना था, ठीक है। और third form निकालने के लिए हम क्या मानेंगे कि एफ ऑफ एक्स आपका ओड फंक्शन, ये आप, आपका f of x odd function है तो एफ ऑफ we भी आपका ओड फंक्शन होगा, ठीक है। तो ये आपको कंसीडर करके चलना है। तो देखिए, जे हम ये कंसीडर कर, करके चल रहे हैं, ठीक है, तो एफ ए ऑफ ओमेगा की वैल्यू क्या आ जाएगी? One by pi integration minus infinity to infinity f of v cos omega v, ये आपकी ए ऑफ ओमेगा की वैल्यू है ना, ठीक है। तो एफ ऑफ we तो आपका ओड फंक्शन है, ये हमने मान लिया, और कोस क्या होता है आपका इवन फंक्शन होता है, ठीक है। ये आपका ओड फंक्शन है, ये आपका इवन फंक्शन है। ओड इंटू इवन आपका ओड ही होता है, ठीक है। ये आपको प्रॉपर्टी याद रखनी है, जो ओड फंक्शन होता है इंटू में इवन फंक्शन जो होता है वो आपके पास ओड फंक्शन ही आता है, ठीक है। इवन और ओड फंक्शन की प्रोडक्ट ओड होती है। तो इसका मतलब ये आपका पूरा फंक्शन क्या हो गया, ओड हो गया। आप minus infinity to infinity integrate कर रहे हो किसी ओड फंक्शन को, ठीक है। तो ओड फंक्शन की प्रॉपर्टी आपको क्या कहती है जी, आप किसी ओड फंक्शन की इंटीग्रेशन करते हो minus infinity to infinity terms में, minus L to L terms में, या फिर या लिमिट्स में, या फिर minus pi to pi limits के अंदर, तब वो इंटीग्रेशन आपके पास ज़ीरो आती है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी है। तो ओड फंक्शन की integration minus infinity to infinity क्या आएगी, ज़ीरो आएगी, ठीक है। और zero into one by pi zero ही आ जाएगा। तो ए ऑफ ओमेगा आपका क्या आ गया, ज़ीरो आ गया, ठीक है। नेक्स्ट बी ओमेगा की वैल्यू आपके पास क्या है, बी ओमेगा की वैल्यू आपके पास है one by pi integration minus infinity to infinity f of v sine omega v d v, ठीक है। अब ये क्या है आपका, आप मतलब कि इंटीग्रेट कर रहे हो ना, किसकी इंटीग्रेट कर रहे हो, एफ ऑफ वी क्या है, ओड फंक्शन मानना है हमने, साइन ओमेगा वी तो होता ही ओड फंक्शन है, साइन ओड फंक्शन होता है, ठीक है। तो odd function into odd function even function होता है ये, ठीक है। ये भी आपको प्रॉपर्टी याद रखनी है, odd function into odd function क्या होता है, इवन फंक्शन, ठीक है। तो इसका मतलब ये आपका पूरा फंक्शन इवन फंक्शन है, आप पूरे इस इवन फंक्शन को इंटीग्रेट कर रहे हो माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी। तो आपको पता है जब आपकी limits minus pi to pi हो, माइनस एल टू एल हो या माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी हो, तो उस केस में जब आप इंटीग्रेट करते हो, मतलब कि उन लिमिट्स के अंदर जब आप इंटीग्रेट करते हो किसी ओड फंक्शन, सॉरी किसी इवन फंक्शन को, तो क्या होता है, तो आप क्या कर लिख सकते हो इस इंटीग्रेशन को one by pi as it is, integration की आप लिमिट्स चेंज कर सकते हो जीरो टू इन्फिनिटी, ठीक है। जो यहाँ माइनस पाई टू पाई होता तो जीरो टू पाई, जे आप जे यहाँ माइनस एल टू एल होता तो जीरो टू एल कर देते, ठीक है। तो ये यहाँ माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी है तो यहाँ हम जीरो टू इन्फिनिटी लिख देंगे और बाहर लगा देते हैं टू, तो टू मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है। बाकी सारी टर्म एज इट इज़, तो f of v sine omega v d v, तो ये आपकी बी ओमेगा की वैल्यू आ चुकी है, ये ए ओमेगा की वैल्यू आ गई, ये बी ओमेगा की वैल्यू आ गई। इक्वेशन नंबर वन इसको हम मान लेते हैं जो आपकी फर्स्ट फॉर्म थी, ठीक है, इसमें हम पुट कर देते हैं तो आपकी third form आ जाएगी। Putting the values of A omega and B omega in equation number one, ठीक है। तो पुट कर दें तो कर देते हैं, तो क्या आ जाएगा, f of x is equals to A omega की वैल्यू क्या है, ए ओमेगा की वैल्यू तो जीरो है, इसका मतलब ये पूरी टर्म आपकी क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, ठीक है। तो इंटीग्रेशन जीरो टू इन्फिनिटी ये पूरी टर्म आपकी क्या है, जीरो है, plus b omega sine omega x, तो b omega sine omega x मतलब कि बी ओमेगा की वैल्यू क्या है, ये two by pi integration zero to infinity f of v sine omega v d v, तो इसको मैं ब्रैकेट में ले देता हूँ जीरो टू इन्फिनिटी, ठीक है, f of v sine omega v d v, ठीक है। और बाहर क्या लगा हुआ है, ये साथ में ये क्या लगा हुआ है, साइन ओमेगा एक्स भी तो लगा हुआ है, ठीक है, बी ओमेगा के साथ, तो यहाँ आ जाएगा साइन ओमेगा एक्स और साथ में डी ओमेगा भी लगा हुआ है, ठीक है। तो ये आ गई, इसको थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे तो आपके पास third form आ जाएगी। तो क्या करते हैं, ये साइन ओमेगा एक्स क्या है, यहाँ लिखा हुआ है ना, ठीक है, इस टर्म के आगे लिखा हुआ है, इसको मैं पहले लिख देता हूँ, कोई फ़र्क पड़ेगा, कुछ नहीं पड़ेगा, थोड़ा बस दिखने में अच्छा लगेगा। Zero to infinity sine omega x, zero to infinity, ये वाली टर्म फिर से f of v sine omega v d v और बाहर डी ओमेगा, ठीक है। बस ये वाली टर्म को मैंने इस टर्म के पहले लिख दिया, यहाँ लिख दिया, ठीक है, और कुछ नहीं करा। ये आपकी आ गई Third form, इसको हम क्या कहते हैं, third form of Fourier integral. यहाँ आप देख सकते हो कोस की कोई भी टर्म नहीं है, इसलिए हम इसको Sine form भी कहते हैं, ठीक है, Sine form भी कहते हैं। तो ये थी आपकी third form of Fourier integral. इसे नेक्स्ट वीडियो में हम फोर्थ फॉर्म करेंगे Fourier Integral की, ठीक है, फोर्थ फॉर्म जिसको हम complex form of Fourier integral भी कहते हैं।